राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी NCPCR ने मदरसों को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है। खुलासा इतना बड़ा है कि शायद मदरसों पर अब तक का ये सबसे बड़ा खुलासा हो। ये जितने आतंकवादी आजकल पकड़े जा रहे हैं, इनमें से ज्यादातर मदरसों में पढ़ाने वाले मौलाना हैं। असम में इक्यावन मिल चुके हैं। इन मदरसों पर जो बुलडोजर चल रहा है वो सही चल रहा है, बल्कि जब तक सारे डहा ना दिए जाएं तब तक पहिया चलता रहना चाहिए। पहले इनका सर्वे कराया गया, क्या मिला? आधे से ज्यादा अवैध मदरसे। फिर इनके पढ़ाने के समय में बदलाव किया गया, फिर देखा गया कि ये पढ़ाते क्या हैं, तो पता चलता है कि यहाँ पढ़ाया जाता है कि सूर्य पृथ्वी के चक्कर लगाता है। जिहाद के चक्कर में फंसकर इन जिहादियों ने इस देश को गर्त में पहुंचा दिया। हेमंत बिस्वा ने मदरसों के लिए एक नया आदेश जारी किया है जो बहुत ही जरूरी था। जय श्री राम, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर और आप देखना शुरू कर चुके हैं कैपिटल टीवी का special show third eye. Assam के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma ने मदरसों को लेकर अहम जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि मदरसों में पढ़ाने वाले बाहरी शिक्षकों को समय-समय पर थाने में पेश होना पड़ सकता है। इन मौलवियों को पास के मदरसों में हाजिरी लगाने को कहा गया है। वहीं राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियांक कानूनगो का कहना है कि देश भर के अनाधिकृत मदरसों में एक करोड़ दस लाख बच्चे पढ़ते हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि ऐसे मदरसों में बताया जाता है कि सूर्य पृथ्वी के इर्द गिर्द घूमता है। मदरसों में गैर कानूनी और देश विरोधी गतिविधियों के कई मामले सामने आए। इन्हीं वजह से मदरसों पर सख्ती बरती जा रही है। असम में हाल ही में आतंकवादी संगठन अंसारुल बांग्ला टीम के मॉड्यूल पर पुलिस ने कार्रवाई की है। पुलिस ने राज्य के मदरसों में मौलवी के रूप में काम कर रहे इक्यावन बांग्लादेशियों की पहचान भी की। इसी को लेकर असम के मुख्यमंत्री ने राज्य के बाहर के मदरसों के मौलवियों को थाने में हाजिरी लगाने की बात कही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि मदरसों के लिए एक चेक लिस्ट बनाई गई है। मुख्यमंत्री ने साथ ही ये भी कहा कि इस संबंध में राज्य के सभी हितधारकों के साथ समझौता अंतिम रूप में अभी नहीं पहुंचा है, लेकिन चीजें सही दिशा में आगे बढ़ रही हैं। मुख्यमंत्री का कहना है कि शिक्षा को तर्कसंगत बनाने के प्रयास किए जा रहे हैं, पुलिस इस दिशा में काम कर रही है। उन्होंने कहा कि मदरसों में विज्ञान और गणित को शामिल किया जाएगा और इस दिशा में बंगाली मुसलमानों से बात की जा रही है। वहीं मदरसों में तर्कसंगत पढ़ाई पर जोर NCPCR के अध्यक्ष प्रियांक कानूनगो ने भी दिया। उन्होंने कहा कि देश भर में एक करोड़ से ज्यादा बच्चे गैर कानूनी मदरसों में पढ़ते हैं, जहां उन्हें बताया जाता है कि सूर्य पृथ्वी के चारों तरफ घूमती है। उन्होंने कहा कि ऐसे मदरसे पढ़ने के लिए सही जगह नहीं है। उन्होंने कहा कि ये सारे ऐसे मदरसे हैं जिनकी मैपिंग नहीं की गई। राज्य सरकारों को ऐसे मदरसों के बारे में पता ही नहीं था। उन्होंने कहा कि हमने इन मदरसों के बारे में राज्य को बताया और कहा कि इन बच्चों को वहां से निकाल कर स्कूल भेजा जाए। तो आप NCPCR की इस रिपोर्ट से समझ सकते हैं कि देश का भविष्य किस अंधकार में जा रहा है। इन मदरसों का एक पहलू और भी है, उसे भी देखिए। कुछ सवाल हैं जिनके जवाब आयोग ने दिए हैं। पहला सवाल है कि आंकड़े बताते हैं मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में बाल अपराध बढ़ रहा है, आयोग इसको कैसे देखता है? इसके जवाब में आयोग का कहना है कि मध्य प्रदेश की बात करें तो वहां पोस्को के मामलों की रिपोर्टिंग सही तरीके से चल रही है। अगर कुछ राज्यों में केस सही तरीके से रिपोर्ट होते हैं तो इसे सकारात्मक तरीके से देखा जाना चाहिए। ये बात भी सही है कि बाल अपराध बढ़ा है, समाज में संवेदनशीलता की कमी और बाकी वजहों से ऐसा हुआ है। इसे बड़े पैमाने पर देखना होगा। हमारी कोशिश है कि हर केस दर्ज हो। हालांकि कई राज्यों रिपोर्ट नहीं लिखते। बिहार और झारखंड जैसे राज्यों में सही तरीके से रिपोर्ट ही नहीं लिखी जाती। हमारे पास कई ऐसे मामले आए हैं। पुलिस केस दर्ज नहीं करना चाहती, मामलों को छिपाना चाहती है। ऐसे में ये नहीं कहा जा सकता कि जिस राज्य में घटनाएं ज्यादा हैं उसकी स्थिति खराब है। अगला सवाल है कि मदरसों को लेकर आपने मुहिम चलाई है, इसका क्या कारण है? इस सवाल का जवाब बेहद चौंकाने वाला है। मदरसे वो जगह नहीं है जहां बच्चों को रखा जा सके, वहां बच्चों की पढ़ाई हो सके, इसके लिए वो जगह नहीं है। हमने मदरसों को लेकर विस्तृत रिपोर्ट तैयार की है और राज्यों तक उसको पहुंचाने में सफल रहे हैं। करीब एक करोड़ दस लाख बच्चे उन मदरसों में हैं जहां उन्हें सिखाया जाता है कि सूरज पृथ्वी के चारों तरफ घूमता है। ये सारे ऐसे मदरसे हैं जिनकी मैपिंग नहीं की गई। इनकी जानकारी किसी राज्य सरकार के पास नहीं है। आयोग ने इसको लेकर राज्यों से कहा है कि इनकी मैपिंग की जाए और बच्चों को रेस्क्यू कर स्कूलों में भेजा जाए। अगला सवाल है कि अनाधिकृत मदरसों से किस तरह की शिकायतें मिल रही हैं और आयोग क्या कार्रवाई कर रहा है। जो अवैध मदरसे हैं, यहाँ बच्चों का एक तरह से शोषण हो रहा है। यहाँ पर शिक्षा के संवैधानिक अधिकारों का हनन होता है। इनकी मैपिंग जरूरी है। असम, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड सरकार ने इनकी मैपिंग भी शुरू कर दी। वहीं 2022 में कई ऐसे मामले भी मिले जहां मदरसों में हिंदू बच्चों को रखकर उन्हें धार्मिक शिक्षा दी जा रही थी। इसमें बहुत से बच्चे दलित समुदाय से हैं, ऐसे बच्चों को निकालने के लिए भी राज्यों को निर्देश दिए गए। जांच में एक और बेहद चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। पता चला है कि सीमा पार से बच्चों की तस्करी को रोकने के लिए बॉर्डर के 75 जिले, जिनमें नेपाल, भूटान और बांग्लादेश के बॉर्डर शामिल हैं, यहां पर स्टेक होल्डर्स के साथ बैठकें करवाई हैं। इसमें तस्करी के नए रूट्स पता चले। ये भी पता चला कि पश्चिम बंगाल बाल तस्करी का हब बनकर उभरा है। जांच में पता चला है कि बाल तस्कर सीमा पार बैठकर बच्चों को सोशल मीडिया के जरिए बरगलाने में लगे हैं। सोशल मीडिया बच्चों की तस्करी और बाल मजदूरी के लिए एक बड़ा प्लेटफॉर्म बन चुका है। बिहार जैसे राज्यों के बच्चे भूटान और तिब्बत के रास्ते बाहर भेजे जाते हैं। इसको लेकर इस बात का प्रयास किया जा रहा है कि जो भी बच्चे मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं उनके कनेक्शन उन्हीं के नाम पर हों। यही नहीं, उन कनेक्शन का इंटरनेट एक्सेस सीमित होना चाहिए। इनका इलाज भी यही होना चाहिए, क्योंकि ये लोग उन लोगों में से हैं जो बातों से नहीं मान सकते, क्योंकि ये लातों के भूत हैं। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने बुलडोजर को जैसे ही जिहादियों और घुसपैठियों का हथियार बनाया तो तुरंत ही असम के मुख्यमंत्री ने उसे हाथों हाथ लपक लिया। ठीक वैसे ही जैसे ही योगी सरकार ने जिहाद की फैक्ट्रियों पर नजर घुमाई, ठीक वैसे ही हेमंत बिस्वा ने भी जिहाद की फैक्ट्रियों पर बुलडोजर चलाना शुरू कर दिया। देश भर में चल रही अवैध जिहाद की फैक्ट्रियों में करीब एक करोड़ दस लाख बच्चे पढ़ते हैं। यूपी और असम में मदरसों में ज्यादा खास अंतर नहीं है। दोनों प्रदेशों के सीएम जल्द से जल्द इन जिहाद की फैक्ट्रियों को उधेड़ देना चाहते हैं और उधेड़ भी देना चाहिए, क्योंकि एक करोड़ दस लाख जिहादी कोई छोटा आंकड़ा नहीं है। आप इस खबर पर क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। थर्ड आई में आज के लिए इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी एक नए मुद्दे के साथ। तब तक देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।